जो स्टूरेंट्स यहां बैठे हैं आपसे मैं एक छोटी सी बात कहना चाहती हूं आपने एपीजे अब्दुल कलाम साब का नाम सुना है ना सबने हाँ कलाम साब ने एक बात कही थी कि इन दे वेरी ओल टाइम्स दे वर्ल्ड वास ड्राइवन यानि पहले शरीर की ताकत से दुनिया चलती थी उसके बाद कुछ दिन पैसे से दुनिया चली और अब दुनिया कैसे चलती है ज्यान की ताकत से चलती है आज अमेरिका और रूस फ्रांस क्यों हमसे आगे हैं उनकी जनसंख्या भी कम है शायद वो मेहनती भी हमसे कम है लेकिन वो हमसे क्यों आगे हैं क्योंकि उनके यहां शिक्ष्या का जो प्रसार था वो हमसे ज़्यादा हुआ वो हम से ज़ादा educated हैं हम लोग प्राचीन काल में हमारे हाँ बहुत अच्छी university थी नालंदा university थी तक्षिला university थी लेकिन जब मध्यकाल आया तो हमने अंद विश्वासों पर ज़ादा ध्यान दिया और जो knowledge था science का उस पर हमने कम ध्यान दिया इसलिए हम विश्व में पिछड गए sst में आप लोग पढ़ते होंगे 10th के बच्चे sst पढ़ते हैं कि एक समय था जब world की जो richest countries थी वो रूस अमेरिका नहीं थी वो इंडिया था और वो चाइना था चीन और भारत विश्व के सबसे धनी देश थे लेकिन हमने education पर ध्यान देना चोड़ा उसका नतीजा ये निकला कि हम लोग गरीब हो गए हम लोग पिछड गए हम लोग कमजोर हो गए इसलिए अगर आपको खुद को ताकतवर होना है और इस देश को ताकतवर बनाना है तो आप लोग शिक्षा पर जादा से जादा ध्यान दीजिए हमारी बेटियां यहां बैठी हुई है आप लोग बहुत खुश किस्मत है आपकी किस्मत अच्छी है कि आपने इस जमाने में जन्म लिया है जब लड़कियों को स्कूल भेजा जाता है जब लड़कियां बराबरी के अधिकार के साथ आत्म सम्मान से जिंदगी जी सकती है मैं अभी सौफे पर अकेली बैठी हुई थी फिर उसके बाद शिफा जी आए और फिर उसके बाद संतोष जी आए तो हमें जगे हमारी बढ़ती गई मैंने का भई पूर्शो सिंगासन खाली करो महिलाएं आती है तो आप लोग बहुत खुशकिस्मित हैं आपकी दादी नानी कितना मेहनत करती थी सांस नहीं ले पाती थी खुलकर घुंगट से चेहरा ढखकर रखना पड़ता था जोर से बोल नहीं पाती थी आप स्कूल आते हो बहुत खुशकिस्मती की आपके लिए बात है आपको इसका फाइदा उठाना चाहिए आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप एक मजबूत नारी बने और आपसे मैं कहना चाहती हूँ कि आपके उपर बहुत विश्वास करते आपके पैरेंट्स आपको घर से बाहर भेजते हैं अपने माता पिता को हमेशा आपने मन में रखिए दूसरी चीज आप बच्चों से जो कहना चाहती हूँ आज कल क्या है पहले तो घर में बहुत सारे बच्चे होते थे संयुक्त परिवार होता था चलते ही कोई सिर में थपड मार देता था बच्चों को बुरा नहीं लगता था टीचर्स की मार खाते रहते थे हंसते रहते थे आजकल एक दो बच्चे होते हैं घर में बच्चे बहुत सेंसिटिव होते हैं आप लोगों को जब आपके माता-पिता टोकते हैं आपके टीचर्स टोकते हैं आपको बुरा लगता है आपको बुरा नहीं लगना चाहिए क्योंकि ये वो लोग हैं जो आपकी चिंता करते हैं मैं आपको छोटा सा किसा सुनाऊंगी एक गाय जंगल में चर रही थी अचानक उसने देखा एक बाग पीछे दोड़ा गाय भी भ और उसने बाग से कहा बाग तू तो गया तू मरेगा तो बाग ने कहा तुम क्या हांसरी हो तुम भी तो मरोगी दलदल में उसने कहा मैं नहीं मरूंगी देखना शाम को जब मालिक ने देखा गाय नहीं आई वो दो चार लोगों को लेकर आया जब देखा गाय दलदल में हुई है वो रसे लाया लकडी लाया और गाय को निकाल कर बाहर किया तो गाय ने बाग को कहा बाग तुझे कोई नहीं निकालेगा मैंने कहा था ना जिसको संभालने वाले होते हैं वो दल दल में फसकर नहीं मरता आपके आपके जो टीचर्स हैं आपके टीचर्स और आपके पेरेंट्स आपको संभालने वाले हैं अगर आप उनकी बात मानेंगे आप डांट के पीछे छुपी हुई उनकी चिंता को आप समझेंगे तो आप बुराईयों के औ और गलतियों के दंदमें कभी नहीं फुषेंगे। इसलिए अपने माता-पिता को विशेश कर अपनी माँ का चहरा अपने दमाक में रखे कि वह आपके उपर कितना विश्वास करते हैं, वो आपकी कितनी चिंता करते हैं, घर पे आपका इंतजार करते हैं, आपके लिए हमेशा वो दुआएं करते हैं, आपके माता पिता जब मंदिर में जाते हैं, खुद के लिए कुछ नहीं मांगते, जब वो बचत करते हैं, उस पैसे से खुद के लिए कुछ नहीं खरीते, व आपका मन बहुत सम्रद्ध हो, आपका हरदय बहुत सम्वेधन शील हो, मैं स्कूल को, स्कूल को मैं बहुत-बहुत शुब कामनाई देती हूँ, टीचर से अपील करती हूँ, कि व्यक्ति केवल शरीर और दिमाग नहीं होता, एक मन होता है, एक आत्मा होती है, दिमाग तो तेज होता है, लेकिन बच्चों का मन सम्रद्ध कीजिए, उन्हें कमजोर पर दया करना सिखाइए, उन्हें परिवार के प्रती सम्वेधन शील बनना सिखाइए, कि वो एक अच्छे संपूर्ण नागरिक बने, जिसको कहते हैं, कमप्लीट पर्सनलटी वैसे बने, मैं स्कूल को, आप सब बच्चों को, आपको धेर सारी शुब कामनाई देती हूँ, आप अच्छे व्यक्तित्व बने, आप अच्छे नागरिक बने, एक मजबूत परिवार का, मजबूत देश का, और एक अच्छे समाज का, आप निर्मान करें, आपने बुलाया, हमें सुना, हमें सम्मान दिया, मैं भृदे से आभारी हूँ, बहुत-बहुत धन्यवाद, नमस्कार.